दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे होंडा की x-plate bike के बारे में क्या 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 आपको इसमें feature को देखने को मिलेंगी और किस तरीके से बाइक मिनने feature लगाएगे हैं आइए इसके बारे में बात करते हैं स्वागत है आपका अपने वाले चैनल में लाल वाले बटन पर दबा कर सब्सक्राइब करिए साथी साथ बेल के आइकन पर क्लिक करिए ताकि आपको मिले जनकरी वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले हैं रही है जो फर्स इन क्लास और ओवो फेस के साथ इसे बनाया गया है फिर हम बात करेंगे इसके मेटर के बारे में आपको मिलता है फुली डिजिटल मेटर जैसे कि आप देख रहे हैं इस टेक डिजिटल मेटर है यहाँ पर आपको सारे ट्रीप और फिल इंफोर्मेशन नह अगर भी नाइस लुक दे रही है अगर हम इसके टाइंक की बात करें विलकुल है अग्रैसिव स्कल्प्टेड टैंक की तरह आपको दी गई है ताकि अट्रैक्टिव देखने में गया है विसले टायर की बात करें आपको मिलता है पीछे टायर बहुत ही यादा वाइड़ पावर की बाद करना मिलती है बाइक 160 CC की dazu कि आपको मिलता है मोनो-व蒜ोक का सब्स्पेंशन इसमें आपको बहुत ही लॉग शीट में आसरा आपकर आधमी आराम से बैठके राइट कर सेके अगर हम इसके बात करें ग्राइब रेल की तो जैसे कि आप देखे रहें बहुत इनाय तरी कि इसमें ग्राइब रेल लगाए गया है ताकि जो अट्रक्टिव दिखे फिर अगर हम बात करें इसके हाईजर्ट स्विच की यहां पर एक नया स्विच आएज़र्ट सुच का लि बात करेंगे जोस्तों इसमें आपको मिलेगा मैट फोजन शीलवर इसे आपको मेलेगा मैट मार्वल मेटालिक पारल इग्नियस ब्लैक तो यह अगर हम देखेंगे इस ब्लू अल्व मेटालिक को दिख रहे हैं जैसे कि आप इसके में पहले बहुत नहीं किया गया है और हम बात करें दूसरे कलर की जोस्तों सभी में जो हो बहुत अच्छी दीख रही है जोस्तों यह थी कुछ अच्छी एकस्पट बाइक की फीचर और इसके लात्वासर करता वीडियो आपको पसंद नहीं होगा तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिये और अपने फिर्ट में सेयर करिये थैंक्स वर वाचिंग आपको पता दिक है हमारे चैनल पे कमुट्री टैप भी स्टार्ट हो चुगा है तो अगर आप कोई भी सवाल पूछने चाहते हैं तो हमारे चैनल के कम्यूंट्री टैप में जाका आप आसानी से पूछ सकते हैं ठाइक्स फूर वाचिंग स्टे ट्यून विट अस